So hello guys and welcome to another vlog. ठंडक का मौसम जो है वो इस समय आ चुका है है ना। आज फर्स्ट नवंबर है और ठंडे के मौसम में बेसिकली motorcycle में जो है वो कोई भी प्रॉब्लम आए या फिर ना आए, एक प्रॉब्लम जो है वो हर motorcycle में आती आती है। उस प्रॉब्लम को कहते हैं बेसिकली आप लोगों के बाइक का जो है वो स्टार्ट ना होना, है ना, क्योंकि ऑब्वियसली ठंडक में इंजन जो है वो एकदम ठंडा ठंडा एकदम रहता है, जिसकी वजह से आप लोगों के बाइक को जो है वो स्टार्ट होने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। सो आज के इस वीडियो में हम लोग जो है वो इसी बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं और ठंडक आ रही है तो मतलब मैं आप लोगों में थोड़ा कुछ बता भी दूंगा कि आप लोगों को क्या क्या चीज़ें आप लोगों को अपने बाइक में करनी चाहिए जिससे कि आप लोगों की बाइक में cold start वाली प्रॉब्लम जो है वो आप लोगों को देखने के लिए ना मिले, है ना। मतलब आप लोगों की बाइक जो है वो उतने मुश्किल से स्टार्ट ना हो, है ना, थोड़ा बहुत आसानी से आप लोगों की बाइक जो है वो ठंडक में स्पेशली कोहरे के समय में, है ना, जब सवेरे सवेरे एकदम ठंडा एकदम पड़ता है उस समय आप लोगों की बाइक जो है वो आसानी से स्टार्ट हो जाए। देखो जो सबसे पहला काम आप लोगों को करना है, हम लोग स्टार्टिंग हम लोग थोड़े से हम लोग बेसिक चीज़ों से करते हैं। जैसे कि अगर आप लोगों को पता ही होगा आप लोगों की बाइक में अगर कार्बोरेटर होगा या फिर अगर आप लोगों के पास यही वाली का बाइक होगी तो बाइक में बेसिकली एक चोक एक होता है। जैसे मेरे पास जो है वो Bajaj V15 है। Bajaj V15 का जो चोक होता है वो यहाँ पर होता है और मोस्टली जितनी भी motorcycle होती है उन सब का चोक जो है वो कहीं ना कहीं यहीं पर ही लगा हुआ रहता है ना। कुछ बाइकों में ऐसा होता है कि वो नीचे के साइड में इंजन के साइड में जो है वो लगा हुआ रहता है। सो, सबसे पहला काम आप लोगों को ये करना होगा अपने बाइक को स्टार्ट करने के लिए। इस समय तो फिलहाल धूप है यहाँ पर, लेकिन अगर ठंडा का अगर पड़ रही है तो आप लोग अपने बाइक का आप लोग जितना भी आप लोग सेल्फ मार लो या फिर किक मार लो, आप लोगों की बाइक जो है वो स्टार्ट नहीं होगी अगर आप लोग अगर अपने बाइक का अगर चोक को अगर इस्तेमाल अगर नहीं करोगे तो। चोक बेसिकली चोक क्या काम करता है ना, चोक ये काम करता है कि वो आप लोगों की बाइक में ज़्यादा तेल और ऑक्सीजन का जो मिश्रण होता है उसको ज़्यादा भेजता है, जिससे कि मतलब आप लोगों की बाइक जो है वो ज़्यादा हीटअप हो और हीटअप होने की वजह से मतलब ऑब्वियसली अगर ज़्यादा अगर पेट्रोल जाएगा तो और ज़्यादा आसानी से स्टार्ट होगी, क्योंकि ऑब्वियसली यार ठंडक में प्रॉब्लम होती है कि आप लोगों की बाइक का जो स्पार्क प्लग होता है वो उतना ज़्यादा केपेबल नहीं होता है। अगर आप लोगों के पास अगर कोई अगर ऐसी अगर बाइक है जैसे डेढ़ सौ सीसी की बाइक या फिर उससे कम की बाइक है ना, तो स्पार्क प्लग जो है वो उतना ज़्यादा पावरफुल नहीं होता है, तो जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। चोक आप लोगों के बाइक में ज़्यादा फ्यूल को भेजेगा, ज़्यादा ऑक्सीजन को भेजेगा, जिससे कि आप लोगों की बाइक जो है वो ज़्यादा आसानी से स्टार्ट हो जाएगी। ये तो पहला काम हो गया। जो दूसरा काम आप लोगों को करना है ना, वो आप लोगों को सेल्फ का बेसिकली यूज़ नहीं करना है अगर आप लोगों की बाइक में अगर किक है तो, क्योंकि अगर आप लोग अपने बाइक को अगर सेल्फ से अगर स्टार्ट अगर करोगे, है ना, आप लोगों की बाइक में किक होने के बावजूद भी, तो इससे मतलब क्या होता है ना कि आप लोगों की बाइक के बैटरी पे बहुत ज़्यादा असर पड़ता है, है ना। जैसे कि अगर आप लोग ये वाली बाइक का देख सकते हो तो ये वाली बाइक है Bajaj V15 और इस वाले बाइक की जो बैटरी है वो मतलब बहुत ही ज़्यादा बेकार है, है ना, तो वो जल्दी ख़राब हो जाती है। सो, अगर आप लोगों के पास भी अगर Bajaj V15 है या फिर कोई ऐसी बाइक है, है ना, जिसमें किक है, तो सवेरे सवेरे ठंडक के मौसम में आप लोग जो है वो हमेशा अपने बाइक में किक का आप लोग यूज़ करो। आप लोग कभी भी सेल्फ का यूज़ मत करो जब आप लोग ये बाइक अगर कोल्ड है तो, क्योंकि आप लोगों की बाइक जो है वो स्टार्ट नहीं होगी, बैटरी पे बहुत ज़्यादा लोड पड़ेगा, बाइक स्टार्ट भी नहीं होगी और आप लोगों की बाइक की बैटरी के बैठने के चांसेस जो है वो ज़्यादा हो जाएंगे, है ना। ये मतलब एक प्रॉब्लम एक होती है यार कि अगर आप लोगों के पास अगर फ्यूल इंजेक्शन वाली बाइक है तब तो कोई भी दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो आप लोगों की बाइक में वो सब काम ऑटोमेटिकली कर देता है। सेल्फ से बेसिकली फ्यूल इंजेक्शन में जो है वो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। लेकिन अगर आप लोगों की बाइक में अगर कार्बोरेटर है तो कार्बोरेटर में ये प्रॉब्लम जो है वो आप लोगों को डेफिनेटली आप लोगों को जो है वो आती है। सेल्फ आप लोग मारते रह जाओगे और आप, और आप लोगों की बाइक की जो बैटरी है वो भी खराब हो जाएगी और आप लोगों की बाइक जो है वो स्टार्ट भी नहीं होगी।
है ना। ये दूसरा काम है जो आप लोगों को नहीं करना है। कुछ ऐसी कुछ चीज़ें हैं जो कि मतलब आप लोगों को अपने बाइक में कुछ ऐसी कुछ ट्यूनिंग होती है है ना, जो कि मतलब आप लोगों को अपने बाइक में करवानी चाहिए। सबसे पहले ट्यूनिंग होती है आप लोगों के बाइक के आइडल आरपीएम की ट्यूनिंग। आइडल आरपीएम बेसिकली आप लोगों की बाइक जो है वो जब खड़ी रहती है ना, वो जब जिस आरपीएम पे रेव करती है उसको आइडल आरपीएम उसको कहते हैं। तो आइडल आरपीएम कभी कभी आप लोगों ने ऐसा देखा होगा कि ठंडक के मौसम में स्पेशली अगर आप लोग अगर अपने बाइक को अगर cold start करते हो, cold start करके करके कहीं पर लेके जाते हो तो उसमें क्या होता है ना, अगर आप लोग अपने बाइक को खड़ा अगर कहीं पर करते हो ट्रैफिक में तो आप लोगों की बाइक जो है वो ज़्यादा जल्दी बंद हो जाती है, है ना, मतलब स्टॉल हो जाती है। ना उसका रीज़न उसका ये होता है कि बाइक जो है उसका Engine कोल्ड हुआ रहता है, है ना, स्पेशली अगर एक्सट्रीम अगर कोल्ड अगर आप लोगों के एरिया में अगर है वेदर, तो ऐसे केस में आप लोगों को जो है वो अपने बाइक का आइडल आरपीएम को थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा। जैसे कि अभी तो नवंबर का भी समय चल रहा है, है ना, तो इतना भी पंगे वाली बात नहीं है, लेकिन अगर दिसंबर होता है, जनवरी होता है, जिसमें बहुत ज़्यादा lucknow में स्पेशली ठंडा पड़ता है, है ना, तब मतलब आइडल आरपीएम को थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा आप लोगों को, है ना, ऐसे केस में, जिससे कि मतलब आप लोगों की बाइक जो है वो आप लोग स्टार्ट करने के बाद कहीं पर ट्रैफिक में लेके जाने के बाद अगर आप लोग अगर अपने बाइक को अगर कहीं पर खड़ा करो तो वो मतलब बंद ना हो जाए, है ना, ट्रैफिक में स्पेशली। ये प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों को आती है कि ट्रैफिक में लोगों की बाइक जो है वो बंद हो जाती है इसी वजह से। तो आइडल आरपीएम को जो है वो आप लोगों को हल्का से इंक्रीज आप लोगों को करना पड़ेगा। एक और चीज़ है जो कि मतलब आप लोगों के बाइक के cold start के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, है ना, कि मतलब आप लोगों की बाइक जो है वो स्टार्ट हो जाती है और मतलब उतने ज़्यादा आसानी से बंद भी नहीं होती है, है ना। वो आप लोगों को करना पड़ेगा बेसिकली कार्बोरेटर की ट्यूनिंग। कार्बोरेटर की जो ट्यूनिंग होती है वो सर्दी की अलग होती है और समर की अलग होती है, है ना। समर में बेसिकली कार्बोरेटर की ट्यूनिंग को हमेशा लो पे रखा जाता है, है ना, जैसे कि मतलब आप लोगों को ज़्यादा बेटर माइलेज मिल पाए, और समर में तो मतलब उतने ज़्यादा बाइक को स्टार्ट करने में प्रॉब्लम नहीं होती है। सर्दी में इसका थोड़ा सा आप लोगों को जो है वो उल्टा करना पड़ता है। सर्दी में ऑब्वियसली बाइक को स्टार्ट करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, मतलब उसको ज़्यादा फ्यूल उसको चाहिए रहता है, है ना, ज़्यादा आग लगाने के लिए। तो आप लोगों को कार्बोरेटर की ट्यूनिंग करके, है ना, इसके आप लोगों को ट्यूनिंग को थोड़ा सा ज़्यादा बढ़वाना पड़ेगा, जिससे कि आप लोगों की बाइक में जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा फ्यूल जाए। माइलेज डेफिनेटली थोड़ा सा आप लोगों को जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगा, है ना, क्योंकि ठंडक के मौसम में माइलेज वैसे भी कम हो जाता है, है ना, किसी भी बाइक का, क्योंकि फ्यूल जो है वो ज़्यादा जलता है। तो ये काम जो है वो आप लोगों को करना ही करना पड़ेगा अगर आप लोगों को ये चाहते हो कि आप लोगों की बाइक जो है वो ठंडक में या किसी ट्रैफिक में जो है वो बंद ना हो जाए। ट्रैफिक में बंद होना बहुत ही ज़्यादा एम्बेरसिंग मोमेंट होता है और एम्बेरसिंग मोमेंट हम लोगों से किसी को भी नहीं चाहिए। सो ये जो काम है वो आप लोगों को अपने बाइक में आप लोगों को डेफिनेटली करवा लेना चाहिए। अगर आप लोग अगर अपने बाइक को अगर मतलब ठंडक में अगर कहीं पर ट्रैफिक में अगर रोकना अगर नहीं चाहते हो तो, है ना, जो ज़रूरी होता है यार करवा लिया करो। समर में समर की जो ट्यूनिंग होती है वो अलग होती है, विंटर की ट्यूनिंग जो है वो अलग अलग होती है, है ना। तो समर और विंटर के हिसाब से मतलब आप लोग जो है वो अपने बाइक के माइलेज की सेटिंग को या फिर कार्बोरेटर की सेटिंग को जो है उसको ट्यून उसको करवा लो, है ना, ठंडक में स्पेशली बढ़वा दो। इसके अलावा एक काम आप लोगों को जो है वो ये करना है, आप लोगों को अपने बाइक के स्पार्क प्लग को आप लोगों को चेक करना है, क्योंकि स्पार्क प्लग क्या होता है, कि जैसे अगर बहुत ज़्यादा पुराना होता है ना बाइक का स्पार्क प्लग तो वो ठंडक में जो है वो उतना ज़्यादा अच्छे से वो परफॉर्म नहीं कर पाता है। जैसे कि अगर आप लोग इस वाले बाइक की अगर स्पार्क प्लग की अगर बात करो तो हर दस हज़ार किलोमीटर पे जो है वो चेंज किया जाता है। तो जैसे अगर आप लोग आठ हज़ार, नौ हज़ार किलोमीटर पे हो तो मतलब आप लोगों का जो है वो अपने बाइक का स्पार्क प्लग स्पेशली ठंडक के समय में जो है वो चेंज करवा देना चाहिए, क्योंकि आप लोगों की बाइक का स्टार्ट ना होने का कहीं ना कहीं एक ये भी एक रीज़न होता है, जैसे कि मतलब आप लोगों की बाइक जो है वो स्टार्ट नहीं होती है। है ना कि मतलब आप लोगों के बाइक का जो स्पार्क प्लग है वो पुराना हो चुका होता है है ना, वो पूरा वॉर्न ऑफ हो चुका होता है, जैसे कि मतलब वो ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी को वो आप लोगों के बाइक में जो है वो नहीं भेज पाता है है ना, वो फ्यूल को मतलब जला नहीं पाता है। तो ये काम जो है वो आप लोगों को डेफिनेटली कर लेना है। कुछ और ऐसे काम है छोटे मोटे जो कि आप लोगों को करना चाहिए, जिसका cold start से तो कोई लेना देना नहीं है, लेकिन उसका लेना देना है आप लोगों की बाइक के अच्छे से चलने से। <laughs> जैसे कि आप लोगों को अपने बाइक की जो चेन है है ना, उसको आप लोगों को ठंडक में उसको आप लोगों को साफ करवा लेनी चाहिए, क्योंकि जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो ये वाली चेन में मतलब ठंडक अभी तो मतलब ऑयली है है ना, ग्रीसी टाइप की इसकी चेन है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। लेकिन अगर ज़्यादा अगर ठंडक पड़ेगी ना तो तेल जो होगा बेसिकली इस वाले बाइक का, वो तेल मतलब मतलब ये जो ऑयल की मैं बात कर रहा हूँ, पेट्रोल की बात नहीं कर रहा हूँ, ये तेल में जो ऑयलिंग पड़ती है उसमें उसकी मैं बात कर रहा हूँ। तो वो ऑयलिंग जो होती है ना वो जम जाती है, जिससे कि मतलब आप लोगों की बाइक की चेन को घूमने में ज़्यादा मुश्किल होती है, है ना, उसमें उतना ज़्यादा ग्रीसिंग जो है वो नहीं होता है। तो इस चीज़ को आप लोगों को चेंज करवाना पड़ेगा। कोई भी अगर गंदगी है आप लोगों के बाइक के चेन पे तो उसको आप लोगों को क्लीन करवाना पड़ेगा, है ना, करवा ही लो, ज़्यादा बेटर होता है यार, है ना। इसी वजह से कहा जाता है कि हर सर्दी के स्टार्टिंग में आप लोगों को जो है वो अपने बाइक को सर्विस करा लेना चाहिए, जिससे कि कोई भी गंदगी है, जैसे कि आप लोगों के बाइक के टायर के एक्सल में, कोई भी आप लोगों के बाइक के ब्रेक में या फिर मतलब फ्रंट वाले टायर के एक्सल में अगर कोई भी अगर गंदगी है तो वो मतलब आप लोगों की बाइक में प्रॉब्लम करेगी, चाहे ना चलने में ऑब्वियसली माइलेज और ज़्यादा कम हो जाएगा उसके वजह से। सो इस चीज़ को भी जो है वो आप लोगों को करवा ही लेना चाहिए, स्पेशली ठंडक के मौसम में, है ना। मैं भी अपने बाइक को अभी जाऊँगा अभी सर्विस कराने, अभी कुछ ही दिनों में तो करवा लूँगा। मेरे बाइक में और भी प्रॉब्लम है जिसके बारे में मैं आप और भी मतलब वीडियो बनाऊंगा। तो चार नई प्रॉब्लम जो है वो इस वाले बाइक में आई है, तो उन प्रॉब्लम को भी मतलब मुझे सॉल्व करना है, तो उसके ऊपर भी मैं जो है वो वीडियो बनाऊंगा। सो चलो गाइज, आज की वाली वीडियो थी बेसिकली एक छोटी सी एक वीडियो थी, है ना, जिसमें मतलब बाइक के cold start वाली प्रॉब्लम को हम लोग ने जो है वो एक्नॉलेज किया है। बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है भाई ठंडक में, स्पेशली अगर आप लोगों के पास अगर ये वाली बाइक है जिसकी बैटरी जो है वो बहुत ही ज़्यादा जल्दी जल्दी ख़राब होती है, तो मतलब आप लोगों की बाइक में जो है वो ये वाली प्रॉब्लम ना आए, है ना, cold start वाली प्रॉब्लम ना आए, आप लोगों की बाइक जो है वो ठंडक में ज़्यादा आसानी से स्टार्ट हो जाए। इसी वजह से आज की ये वाली वीडियो मेरा बनाने का मकसद था, है ना। और मतलब मुझे इस वजह से भी मुझे याद आ गई क्योंकि नवंबर का इस समय समय चल रहा है, मैं भी अपने बाइक में जाके ये सब काम जो है वो मैं करवाऊँगा, है ना, जिससे कि मतलब मेरी बाइक भी जो है वो ठंडक में आसानी से स्टार्ट हो जाए। एंड ऑल्सो मुझे इस वाले बाइक की जो है वो बैटरी भी चेंज करानी है क्योंकि वो भी एकदम ख़राब हो गई है। चलो उसके ऊपर बाद में वीडियो बनाएंगे, आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वाली वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो नीचे जो लाइक और सब्सक्राइब का जो बटन है उसको दबा देना, और अगर कोई भी सुझाव हो, कोई भी कमेंट हो, कुछ भी लिखने का मन कर रहा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स खुला उस पर जाके लिख देना। चलो bye bye, see you soon, see you tomorrow. मैं मिलता हूँ आप लोग सब कल। चलो गाइस, बाय बाय।